नमस्कार, Aaryaa News देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पल्लवी सिंह। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे हम खबरों के साथ। यूपी के सीतापुर में सफाई कर्मी की बेटी ने हाई स्कूल परीक्षा में प्रदेश की टॉप टेन सूची में छठा स्थान हासिल किया है। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश में हाल ही में जो है बोर्ड का रिजल्ट आउट हुआ है और इसी के बाद से छात्रों का नाम सामने आ रहा है जिन्होंने प्रदेश का नाम रोशन किया है। इसी बीच शीतल वर्मा महमूदाबाद कस्बे के सीता इंटर कॉलेज की दसवीं की छात्रा हैं, जिन्होंने करीब छियानवे दशमलव आठ तीन प्रतिशत अंक हासिल कर शीतल वर्मा ने साबित कर दिया है कि कुछ कर गुजरने का जुनून सवार हो तो परिवार का माहौल और स्कूल की दूरी मायने नहीं रखती। ऐसे समय में जब बालिकाओं को किसी अन्य शहर में शिक्षा दिलवाने के लिए अभिभावक हिचकते हैं, उसी दौर में एक सफाई कर्मी पिता ने 30 किलोमीटर की सफाई सफर तय कर कर उसकी पढ़ाई करवाई और इसके बाद आखिरकार बेटी ने पिता का नाम रोशन कर दिखाया है।
आपने जो है कितने अंक प्राप्त किए?
Sir ninety six point eight three percent.
आप आगे चल के क्या बनना चाहती हैं?
सर आगे चल के मैं डॉक्टर बनना चाहती हूँ।
और इस सफलता का श्रेय आप किसको देती हैं?
सर इस सफलता का श्रेय सबसे ज़्यादा मेरे my parents और my teachers और लक भी है, ईश्वर की भी कृपा है। मेरे विद्यालय एट तक मैंने जो शिक्षा प्राप्त की है वो सरस्वती विद्या मंदिर स्कूल में प्राप्त की है, पुरवारी टोला विश्वा में। और उसकी प्रधानाचार्य जी का प्रधानाचार्य जी का नाम है श्रीमती प्रतिभा श्रीवास्तव जी, जो हमारे पास में ही खड़ी हैं। और एट तक एट क्लास तक उनको हमारा सब उनका हम हमको सपोर्ट ही मिलता रहा है। उसके बाद मैंने आगे की पढ़ाई इलेवेंथ, नाइन्थ और टेंथ की पढ़ाई सीता इंटर कॉलेज महमूदाबाद में की है। और इसमें टीचर्स सबसे टीचर्स का भी बहुत ज़्यादा श्रेय है, वहाँ के टीचर्स बहुत अच्छा पढ़ाते हैं। Mister Ajay Verma ji my class teacher थे टेंथ में, और मिस्टर ज्ञान शंकर सर जी बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, my favourite teacher S P Tripathi sir ji. और
ये आपने जो है किस प्रकार पूरे वर्ष भर पढ़ाई की, उसमें आपने पूरे वर्ष भर किस प्रकार की तैयारी की, पूरे वर्ष भर किस कैसी तैयारी की और किन चीजों पर विशेष विशेष फोकस दिया?
सर मैंने सबसे ज़्यादा मैथ, इंग्लिश, साइंस पर सबसे ज़्यादा फोकस दिया है और ड्राइंग पे भी फोकस दिया था, हिंदी भी।
तो पूरे वर्ष तैयारी चलती रही।
और अब खबर बांदा से है, जहां पारिवारिक विवाद लेकर जमीन को लेकर ये विवाद भड़का और इसके बाद कुल्हाड़ी से काटकर निर्मम हत्या कर दी गई। एक सनसनीखेज वारदात सामने आया है बांदा से, जहां पर आपको बताते चलें कि पूरा मामला बांदा जनपद के गिरवा थाना क्षेत्र के महुआ गांव से सामने आया है। यहां पर एक घर में सो रही मां और बेटी पर कुल्हाड़ी से हमला कर दिया गया, जिसमें बेटी की घटनास्थल पर ही मौत हो गई, जबकि मां ने जिला अस्पताल में इलाज के दौरान दम तोड़ दिया। फिलहाल पूरे मामले में तफ्तीश जारी है और इस सनसनीखेज वारदात से इलाके में भी हड़कंप मच गया है।
गिरवा थाना अंतर्गत ग्राम महुआ में एक महिला की हत्या कर दी गई थी घर के अंदर और दूसरी महिला जो उसकी माँ थी, उनको गंभीर रूप से घायल कर दिया गया था। इलाज के दौरान दूसरी महिला की भी मृत्यु हो गई है। इसमें अभियोग पंजीकृत कर लिया गया है। वैधानिक कार्रवाई।
और यूपी बोर्ड 2022 का परिणाम सोनभद्र में भी बेटियों के नाम रहा। यहाँ पर हाई स्कूल का रिजल्ट आउट हुआ और रिजल्ट में ममता कुमारी ने बानवे दशमलव पाँच अंक प्राप्त कर सोनभद्र में पहला स्थान हासिल किया। तो वहीं इंटरमीडिएट में अनपरा में खुशी केसरी ने नब्बे दशमलव आठ प्रतिशत अंक पाकर जिले में टॉप किया है और इससे उनके माता पिता समेत स्कूल के अध्यापक समेत क्षेत्र के लोगों में भी खुशी का माहौल नजर आया। आपको बता दें कि इन छात्राओं के संबंधियों द्वारा भी एक दूसरे को मुंह मीठा करवाकर बधाई देने का सिलसिला लगातार जारी है। आपको बता दें कि हाई स्कूल में जिला टॉप करने वाली ममता कुमारी चंद्रगुप्त मौर्य इंटरमीडिएट कॉलेज मधुपुर की छात्रा हैं। इस मौके पर कॉलेज के प्रिंसिपल दयाशंकर सिंह कुशवाहा समेत विद्यालय की पूरी टीम पहुंचकर ममता को बधाई देती नजर आई। यहाँ आपको बता दें कि ममता के पिता बेहद ही गरीब किसान हैं और इंटरमीडिएट जिले में प्रथम स्थान पाने वाली खुशी ने कहा है कि मैं भविष्य में वैज्ञानिक बनना चाहती हूँ। और भारत में कोरोना मामलों की रफ्तार थमने का नाम नहीं ले रही है। देश में एक बार फिर से लगातार दूसरे दिन करीब तेरह हजार कोरोना के मामले सामने आए और स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से जारी किए गए आंकड़ों के मुताबिक पिछले 24 घंटे में कुल बारह हजार आठ सौ निन्यानवे नए मामले सामने आए हैं। तो वहीं पंद्रह लोगों की कोरोना से मौत भी हुई है। नए एक्टिव केसेस की संख्या आपको बता दें कि कुल बहत्तर हजार चार सौ चौहत्तर तक पहुंच चुकी है। देश के लिए एक बड़ी चिंता की बात है, क्योंकि अगर एक दो पहले की बात की जाए तो आंकड़ों से तुलना अगर की जाए तो फिर आज करीब 400 मामले कम दर्ज किए गए। हालांकि 18 जून को देश में कुल 13,216 नए कोरोना केस सामने आए थे और 113 दिनों में पहली बार ऐसा हुआ है जब देश में संक्रमण से 13,000 से ज्यादा मामले दर्ज किए गए हैं। और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह आज भी सेना प्रमुख और वरिष्ठ कमांडर्स के साथ मिलकर अग्निपथ स्कीम पर रिव्यू करते नजर आए। इस बैठक के बाद अग्निपथ स्कीम पर department of military air force के additional secretary lieutenant general Anil Puri समेत तीनों सेनाओं के वरिष्ठ कमांडर्स प्रेस कॉन्फ्रेंस करते नजर आए। आपको बता दें फिलहाल किस तरह से अग्निपथ योजना को और अधिक लुभावना बनाया जा सकता है, इस पर बैठक की गई ताकि देश भर में हो रहे विरोध को खत्म किया जा सके। ये बैठक अकबर रोड स्थित आवास पर हुई है, जहां पर बैठक में तीनों ही सेना प्रमुख मौजूद रहे। एक दिन पहले भी थल सेना प्रमुख मौजूद नहीं थे और थल सेना प्रमुख कल वायुसेना के कार्यक्रम के लिए हैदराबाद गए थे।
इसलिए वो शामिल नहीं हो पाए बैठक में। पर आज जो मीटिंग की गई है उसमें सभी सेना के जो प्रमुख हैं वो मौजूद रहे। और आपको बता दें कि जानकारी के लिए बताते चले, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कल भी सेना के प्रमुखों के साथ एक अहम बैठक की थी। तो मैं आपको ये भी बताते चलें कि मीटिंग जो है, जो बैठक है सेना प्रमुखों के साथ, वो राजनाथ सिंह की वो बैठक खत्म हो चुकी है और अब से कुछ ही देर में प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की जाएगी और प्रेस कॉन्फ्रेंस में कई अहम खुलासे हो सकते हैं और कई अहम निर्णय भी सामने आ सकते हैं। और हल्द्वानी महानगर में बड़े पैमाने पर सरकारी नजूल भूमि खाली करानी पड़ी है और इसी पर लंबे समय से कब्जा और अतिक्रमण की शिकायत मिलती रही। सरकारी विभागों की जमीन भी भूमाफियाओं की नजर से नहीं बची है। कुछ जगह सरकारी अधिकारियों ने भी अस्थायी अतिक्रमण कर रखा है। अब बताया जा रहा है कि मुख्यमंत्री के निर्देश पर प्रशासन ने सरकारी जमीन को चिन्हित करना शुरू कर दिया है। हल्द्वानी में कमिश्नर दीपक रावत ने शहर में कई सरकारी नजूल जमीनों को उनका निरीक्षण किया और इस दौरान उन्होंने सिटी मजिस्ट्रेट और एसडीएम और मुख्य नगर आयुक्त को निर्देश दिए हैं कि सरकारी जमीन पर कब्जा करने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जाए। साथ ही उन्हें यह भी कहा गया कि वो ये सुनिश्चित करें कि आगे सरकारी जमीनों पर अतिक्रमण न होने पाए। कमिश्नर ने बताया है कि कई विभागीय कार्यों के लिए जमीन बेहद आवश्यक है और हल्द्वानी में पार्क और वाहनों की पार्किंग समेत प्रधानमंत्री आवास योजना के लिए भूमि की आवश्यकता को देखते हुए सरकारी भूमि का निरीक्षण किया जा रहा है। साथ ही साथ आपको ये भी बता दें कि अधिकारियों को निर्देशित किया गया है कि अगर कोई भी व्यक्ति सरकारी जमीनों पर कब्जा करके उसका नक्शा पास करवाना चाहता है तो तत्काल उसे रोककर कानूनी कार्रवाई की जाए। इसी के साथ ही ये भी कहा गया कि अगर कोई कब्जेदार न्यायालय से इजाजत लेकर निर्माण करवा रहा है तो उसे भी काम रोकने की अपील की जाए और उच्च अधिकारियों को इसकी जानकारी दी जाए। अगली खबर आजमगढ़ से है, जहाँ लोकसभा के उपचुनाव के लिए भारतीय जनता पार्टी के नेता और CM Yogi Adityanath ने चक्रपानपुर में जनसभा की है। इस दौरान CM योगी ने समाजवादी पार्टी पर निशाना साधते हुए कहा कि सपा सरकार धोखा देती है और उन्होंने आगे ये कहा कि जब आजमगढ़ को सहारे की जरूरत थी तो माझधार में छोड़कर गायब हो गए। उन्होंने आगे की जिससे कहा कि जैसे आप चुनते थे वो विकास तो नहीं कर पाए और आपके सामने पहचान का संकट भी खड़ा कर दिया। जब फिर से सहारा देने की जरूरत थी तो आजमगढ़ को मझधार में छोड़कर भाग के गायब हो गए। समाजवादी पार्टी की प्रवृत्ति ही धोखा देने की है।
और यूपी में वाराणसी और प्रयागराज समेत पूर्वी पश्चिम यूपी में बारिश का दौर जारी है और यहाँ आपको बताते चले कि अनुमान लगाया जा रहा है कि आज के दिन भी भारी बारिश हो सकती है। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग के अनुसार राज्य के अलग अलग हिस्सों में अगले पांच से छह दिनों में बारिश की संभावना है। पूर्वी उत्तर प्रदेश के ऊपर तैयार हवा के दबाव का क्षेत्र और अफगानिस्तान से जम्मू कश्मीर की तरफ बढ़े पश्चिमी विक्षोभ की वजह से मौसम में ये बदलाव हुआ है। इसी बीच मौसम विभाग ने अगले दो से तीन दिनों में पूर्वोत्तर यूपी में मानसून के पहुंचने की संभावना जताई। तो वहीं लखनऊ में भी रविवार को अधिकतम तापमान उनतालीस और न्यूनतम तापमान उनतीस डिग्री सेल्सियस रहने का अनुमान जताया गया। आसमान में आंशिक रूप से बादल छाए रहेंगे। वायु गुणवत्ता सूचकांक संतोषजनक श्रेणी में है, जो कि करीब नवासी दर्ज किया गया है। और राजस्थान में सड़क हादसों के आंकड़ों को लेकर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहा कि दुर्घटनाओं में कमी लाकर हर एक जिंदगी बचाने के लिए राज्य सरकार प्रतिबद्ध है। आगे ये कहा गया कि सरकार संवेदनशीलता के साथ दुर्घटनाओं को रोकने के लिए लगातार काम कर रही है। सीएम अशोक गहलोत ने परिवहन विभाग, पुलिस और संबंधित विभागीय अधिकारियों को हर संभव प्रयास करने के निर्देश भी दिए। सीएम ने सभी अधिकारियों को लापरवाही नहीं बरतने और नियम विरुद्ध वाहन संचालन करने वाले मालिकों और चालकों पर सख्त कार्रवाई करने के भी निर्देश दिए हैं। तो वहीं राज्य सरकार के परिवहन नियमों और उनकी अवहेलना करने पर वाहन चालक पर कठोर कार्रवाई के लिए प्रदेश के अत्याधुनिक इंटरसेप्टर की संख्या बढ़ाई जा रही है। सीएम ने कहा है कि दुर्घटनाओं में कमी लाने के लिए जल्द से जल्द स्टेट लेवल टास्क फोर्स का गठन किया जाएगा। और अब रुक करते हैं अगली खबर की ओर। लखनऊ से खबर सामने आ रही है, जहां पर लखनऊ के जीएमयू में इलाज कराने के लिए अब मरीजों को ज्यादा जेब ढीली नहीं करनी पड़ेगी। यहां पर आपको बता दें कि ओपीडी में परामर्श के लिए पंजीकरण शुल्क दोगुना करने की तैयारी कर ली गई है और इसी के साथ ही अन्य इलाज की जो फीस है वो भी 10 प्रतिशत तक बढ़ाई जाएगी। केजीएमयू के हॉस्पिटल बोर्ड में बोर्ड में ये प्रस्ताव पास कर लिया गया है कि कार्य परिषद में अंतिम मंजूरी के लिए रखे जाएंगे। केजीएमयू की ओपीडी में इस समय पर्चे का शुल्क एक रुपया है, लेकिन इससे पहले मरीज के पंजीकरण के नाम पर पचास रुपए लिए जाते थे। अब ये शुल्क सौ रुपए करने की तैयारी है और ये पंजीकरण छह महीने के लिए मान्य होगा। इसके बाद ओपीडी में पंजीकरण के लिए दोबारा फीस देनी होगी और हॉस्पिटल बोर्ड में ये प्रस्ताव रखते वक्त तर्क दिया गया है कि विश्वविद्यालय की आय बढ़ाने के लिए ऐसा करना बेहद जरूरी है।
हालाँकि सदस्यों ने इसे मान लिया है और अब पंजीकरण के साथ इलाज की अन्य मदों में भी बढ़ोतरी की जानी है। आपको बता दें कि केजीएमयू में कार्य परिषद की बैठक 22 जून को होगी और इसमें कई विभागों की नियुक्ति के संबंध में लिफाफे खोलने पर दोबारा चर्चा की जाएगी। कार्य परिषद ने इससे पहले इन विभागों के लिफाफे आरक्षण के प्रावधान का पालन न होने से खोलने से इनकार कर दिया था। अब हाईकोर्ट और राजभवन के हस्तक्षेप के बाद एक बार फिर से ये मामला कार्य परिषद के सामने रखा जाएगा। इसके अलावा शिक्षकों की ज्येष्ठता सूची भी बैठक में रखी जानी है। लो फिर। और इस बीच रुक करेंगे बड़ी खबर की ओर। पटना से एक अपडेट सामने आ रही है, जिससे आपको रूबरू करा दें कि हाल ही में पटना में एक विमान पर हादसा हुआ है। स्पाइस जेट का ये विमान था जिसमें आग लग गई और उसकी इमरजेंसी लैंडिंग करानी पड़ी। और अब आपको बता दें कि एक बड़ा हादसा यहाँ पर होते होते टल गया है और मामला सामने आया है कि करीब एक यात्री इस विमान में सवार थे, जिन्हें सुरक्षित ही निकाल लिया गया है। बर्ड हिटिंग की वजह से आग लगी थी और आपको बता दें कि आग लगने की वजह से ही स्पाइस जेट के इस विमान की इमरजेंसी लैंडिंग करानी पड़ी और जाँच में अब सामने आया है कि बर्ड हिटिंग की वजह से विमान में ये आग लगी थी और एयरपोर्ट पर इमरजेंसी लैंडिंग करवानी पड़ी है। बड़ी खबर इस वक्त की पटना से आपको बता रहे हैं। तस्वीरें भी आपको दिखाते चलें कि यहाँ पर स्पाइस जेट का ये विमान है और इसमें जब विमान ने उड़ान भरी तो उसी दौरान विमान में आग लग गई। आग लगने की खबरें से वहाँ पर हड़कंप मच गया, लेकिन पायलट ने सूझबूझ दिखाते हुए इसे लैंड कर दिया है। इमरजेंसी लैंडिंग एयरपोर्ट पर की गई और जाँच में सामने आया है कि बर्ड हिटिंग की वजह से विमान में आग लगी थी। बहरहाल इस विमान में एक यात्री थे, जिन सभी यात्रियों को सुरक्षित विमान से बाहर निकाल लिया गया है। आपको बताते चलें कि पटना एयरपोर्ट पर इस विमान की इमरजेंसी लैंडिंग करानी पड़ी। स्पाइस जेट का ये विमान है और इस विमान ने उड़ान भरी और ये पटना से दिल्ली आ रहे विमान में आग लगने की सूचना मिली, जिसके बाद पायलट ने विमान की इमरजेंसी लैंडिंग करवाई है और अब जाँच में सामने आया है कि बर्ड हिटिंग की वजह से विमान में ये आग लगी और आप तस्वीरों में भी देख सकते हैं कि यहाँ पर एक विमान है जो उड़ रहा है, लेकिन इसी दौरान अचानक से विमान में आग लग जाती है और इमरजेंसी लैंडिंग करवानी पड़ जाती है इस विमान की। हालाँकि अच्छी बात यह रही कि कोई दुर्घटना नहीं घटी है और सभी यात्रियों को सुरक्षित बाहर निकाल लिया गया है।
फ्लाइट थी और पटना से पटना से दिल्ली के लिए टेक ऑफ की थी बारह बजकर दस मिनट पर। टेक ऑफ करते ही उसके बाएँ दाहिने में आग की सूचना मिली। स्थानीय लोगों ने नीचे से देखा और जिला प्रशासन को फ़ोन किया और उसके बाद हम लोग एयरपोर्ट को बताया और तुरंत यहाँ पहुँचे। फिर पायलट ने भी अपना उसका जो मैकेनिज्म है उससे नोटिस किया और उसके बाद फ्लाइट को वापस पटना एयरपोर्ट पर उतारा गया। सेफली लैंड कर गई और सभी यात्रियों को बाहर निकाल लिया गया है। स्पाइस।
और अब खबर अमेठी से है, जहाँ नहर के किनारे लापता युवक का शव मिला है। आपको बताते चलें कि दरअसल ये शव के कुछ कंकाल हैं जो मिले हैं और मृतक के भाई ने बताया है कि रामराज पुत्र महादेव के साथ उनका भाई लखनऊ गया था। दरअसल युवक रामराज, जिनके बेटे महादेव, उनके साथ लखनऊ में रोजी रोटी कमाने के लिए वो पहुँचा था, लेकिन अब पंद्रह दिन बाद युवक का कंकाल मिला है। और इसी के साथ ही आपको बताते चलें कि कंकाल मिलने के बाद से ही इलाके में हड़कंप मच गया और पुलिस को भी पूरे मामले की सूचना दी गई है, जिसके बाद पुलिस ने मौके पर पहुंचकर कंकाल को अपने कब्जे में लिया है और फोरेंसिक जांच के लिए भी उसे भेजा जा चुका है। साथ ही आपको बता दें कि इस दौरान हत्या का शक जताया जा रहा है और मृतक के भाई की तरफ से भी पुलिस के सामने बयान दर्ज करवाया गया और हत्या की सूचना दी गई।
बारह तारीख को ये पता लगता है ग्यारह से ही गायब हुए।
अच्छा घर से गायब हुए या बाहर से कहीं?
घर से लेकर गए हैं साथ में, वहाँ से कब गायब किए नहीं चूँकि मुझे तो बारह को पता चला है।
अच्छा किसके साथ ही गए थे?
रामराज के साथ गए थे।
रामराज के साथ।
हाँ जी।
अच्छा तो उन्हीं का ये सब है क्लियर है आपको?
हाँ जी हाँ जी, क्लियर है।
किसके ऊपर कोई डाउट आप पे?
हमने डाउट जि, जिसके साथ गए थे, जिसने लेकर आया उसी के ऊपर मैंने डाउट किया हूँ।
अच्छा इसकी सूचना आपने थाने वाने दी थी?
हाँ जी, दिया था।
अच्छा क्या चाहते हैं आप?
अपने भाई के लाश का क्रियाक्रम करना चाहता हूँ सर, और क्या करेंगे।
जो आरोप आप जिस पे आरोप लगा रहे हैं उस पर कोई
उस पर जो करना होगा कानून करेगा, हम क्या कर सकते हैं। उस लायक होते तो हमारे भाई के साथ ऐसा कहाँ से हो जाता।
इसके पीछे।
और इसी खबर के साथ ही बुलेटिन में फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ, देखते रहे Aaryaa News.